अच्छा दोस्तों, आप सभी ने अभी अपना SSC GD का रिजल्ट देख लिया होगा और जितने भी लोगों का सिलेक्शन हो गया है उन सभी के लिए बधाई, लेकिन फिर भी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि जो लोग कट ऑफ के पार में हैं वो डेफिनेटली बाहर होंगे। अगर आप ये सोच रहे होंगे कि नहीं, बहुत सारे बच्चे जो ऊपर के हैं जिनके अच्छे नंबर है वो सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे और हम फिजिकल निकाल लेंगे, वो उनका फिजिकल नहीं निकलेगा, तो ये आपकी गलतफहमी है। इसमें बहुत कम बच्चे होते हैं जो बाहर होते हैं, ऐसी बात नहीं है। फिफ्टी परसेंट आप समझ लो कि बाहर हो जाएंगे, फिर भी फिफ्टी परसेंट बच जाते हैं और ये बहुत बड़ी संख्या है। बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो कट ऑफ के आसपास हैं उन बच्चों से मैं दो चीज़ें कह रहा हूँ। एक तो ये कि आपको फिजिकल देना है। क्यों देना है? क्योंकि अभी SSC GD की अगली भर्ती आने वाली है और उसमें आपका सिलेक्शन होगा, तो फिर आपको फिजिकल का एक एक्सपीरियंस होगा और जब आप दोबारा फिजिकल देने के लिए जाएंगे तो आप बढ़िया तरीके से सेलेक्ट हो पाएंगे। तो ये आपके लिए ज़रूरी हो जाता है कि आपको क्या करना है, आपको फिजिकल ज़रूर देने जाना है और फिजिकल की अभी आपको तैयारी करनी है। दूसरा काम क्या करना है, जिन लोगों का अभी बिल्कुल कट ऑफ के आसपास है तो उनसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपका पूरा फोकस दूसरी भर्ती पे होना चाहिए और इस भर्ती में केवल आपको फिजिकल देने के लिए जाना है। अगर आप मेडिकल के लिए क्वालिफाई हो गए अच्छी बात है, क्योंकि देखो जिसके पॉइंट में नंबर ज़्यादा है, एक नंबर ज़्यादा है, दो नंबर ज़्यादा है, सब जानते हैं कि उनको बाहर होना है, लेकिन आपको डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आपको दूसरी भर्ती है, इस भर्ती का आपका एग्जाम होगा, इसमें आप कोशिश करो कि बढ़िया हम स्कोर कर पाएँ और जब आप इसमें आप बढ़िया स्कोर कर जाओगे उसके बाद आप देखोगे कि जब इसका फिजिकल होगा उसमें आप अच्छा फिजिकल भी मार के आओगे, क्योंकि आपके पास फिजिकल का एक एक्सपीरियंस रहेगा। और फिर आप जब इसका मेडिकल देने के लिए जाओगे तब आप बढ़िया तरीके से इसका मेडिकल भी दोगे और फाइनल सेलेक्ट भी होगे और आपका जो सपना है यूनिफॉर्म का, एक सरकारी नौकरी का, वो आपको मिल जाएगा। लेकिन अभी बच्चे क्या गलती करेंगे कि जिनका कट ऑफ के आसपास है वो बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट होंगे। क्यों डिमोटिवेट होंगे? उनको लगेगा कि पता नहीं हमारा होगा कि नहीं होगा, और हम अगर आज बता दें हमारे पड़ोसी को कि हमारा तो हो गया है, कल के दिन हमें फाइनल लिस्ट से बाहर हो जाना है, तो फिर हमें बहुत ज़्यादा वो पिंच करेगा। देखिए पड़ोसी दो दिन के होते हैं, मतलब दो दिन के बोलने वाले होते हैं। जब तीसरे दिन आपकी नौकरी लग जाएगी तो उनकी औकात नहीं है कि वो आपसे बोल पाएँ। आप यकीन करो, उदाहरण सामने बैठा हूँ, तीन साल घर पे बैठा रहा, तीन साल घर पे मैंने भी बहुत सारी बातें सुनी होंगी, लोग कहते थे पता नहीं झूठ बोल, बोल दिया है, ऐसी बोल दिया है कि नहीं इनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, लेकिन मेरा सिलेक्शन हो गया था और एक नहीं दो दो जगह मेरा उस टाइम पे सिलेक्शन हो गया था। दो दो जगह की ज्वाइनिंग लेटर मेरे पास है अभी भी, कि एक जगह मैं नौकरी कर रहा हूँ और एक SSC GD में एसएसबी मिली थी मुझे। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ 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 अपना फोकस पड़ोसियों पर और अड़ोसियों पे छोड़ के अपने काम पे रखो। जो मैं बता रहा हूँ उस चीज़ को आप लोग ध्यान दोगे तो निश्चित रूप से आप एक तो डिमोटिवेट नहीं होगे और आपका जो लक्ष्य है आप उस चीज़ को पा पाओगे। देखो हमेशा पॉजिटिव लोगों की बात सुनो। मैं पिछले एक डेढ़ महीने से बहुत बुरे दौर से गुजरा हूँ, मेंटली भी बहुत ज़्यादा और बहुत सारी चीज़ों से मैं गुजरा हूँ। एक तो हम लोग इलेक्शन इलेक्शन में तो सारा सिस्टम हमारा जो बना हुआ था वो सब बिगड़ गया था, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई। और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, देखो मैं एक विभाग के सबसे निचले पद पे हूँ, तो कहीं ना कहीं मुझे भी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ों का सामना करना पड़ता हुआ, तो मैं भी बहुत सारी चीज़ों से गुजर रहा था। लेकिन अभी कल परसों मैं अपनी सारी रील्स देख रहा था, फिर जब मैंने अपनी रील्स देखी तो मैं खुद मोटिवेट हो गया अपनी रील्स से कि जो मैंने काम किया है और जिस तरीके से मैं काम कर रहा हूँ वो मुझे करते रहना चाहिए। यही चीज़ आपके साथ है, आपका पड़ोसी बोल रहा है, आज तक बोल रहा है, जब कल आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो उसकी औकात नहीं है कि वो आपसे कुछ कह पाए, ठीक है। तो अभी जितने भी बच्चों का SSC GD में पहली बात तो सिलेक्शन हो गया है, या फिर जितने बच्चों का अभी फिजिकल में जो बच्चे बाहर हो गए हैं, आपको डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है, आपका सिलेक्शन होगा, अगली आपकी भर्ती सामने लगी हुई है, ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी। आप मेरी बात लिख के ले लो, मैं तीन चार आपकी भर्तियां करवा चुका हूं। 2018 में जिस भर्ती में हम लोग थे वो भी भर्ती हमने देखी, और आपकी ये दो भर्तियां और ये देख ली। तो मैंने भर्तियां बहुत सारी देख ली हैं SSC GD की, और इसमें कुछ ना कुछ अनुभव तो मैंने गेन किया होगा। तो जो नए बच्चे हैं जो अभी मुझसे जुड़े हैं, तो आप मुझे जानते नहीं होगे मैं किस तरीके से काम करता हूँ, किस तरीके से बताता हूँ। मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, जो चीज़ें बता रहा हूँ अगर उनको फॉलो करोगे आप, नहीं ना जाने कितने लोग सेलेक्ट हो गए हैं। आपको करना क्या है, पहली बात तो नेगेटिविटी को दूर करना है कि अजी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ है, अब मैं पढ़ूंगा नहीं, मेरे बहुत कम नंबर आए हैं। इस चीज़ को आपको भूल जाना है। इसलिए भूल जाना है क्योंकि अगर आप ओवर एज हो गए हैं तो फिर तो सारी चीज़ें खत्म हो गई हैं। फिर आप यहाँ से बढ़िया है थोड़ा सा अपना लेवल उठाइए और बड़े एग्जाम पे जाइए, यानी कि सब इंस्पेक्टर लेवल पे जाइए या फिर रेलवे की तरफ मूव करिए। वो एक बढ़िया साधन है आपको नौकरी देने का। आप आरपीएफ की तरफ जाइए, उस तरफ आप मेहनत करने का प्रयास करिए, तो वहाँ आप अगर आप अच्छा करेंगे तो वहाँ भी आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन अगर आपकी उम्र कम है और बहुत ज़्यादा आप पढ़ नहीं पाते हो तो आप SSC GD में टिके रहिए और जो चीज़ें बता रहा हूँ उन पर काम करिए। आप अपने चारों सब्जेक्ट पे अपनी पकड़ बनाइए, मैथ, रीजनिंग, हिंदी और जीके। इसमें मैथ, रीजनिंग, हिंदी ये ऐसे सब्जेक्ट हैं, एक बार आप पढ़ रहे हो ये हमेशा के लिए आपके तैयार हो जाते हैं। यहाँ आपके साठ क्वेश्चन बन जाते हैं, बीस मैथ के, बीस रीजनिंग के और बीस हिंदी के। SSC GD में अगर आप साठ क्वेश्चन में से यहाँ पचपन छप्पन क्वेश्चन भी अगर आप बना लिए ना, तीन चार क्वेश्चन ही छूटते हैं। जो अच्छा पढ़ने वाला बच्चा होगा, हिंदी में बीस में से बीस बहुत ज़्यादा टफ आपकी हिंदी आती नहीं है, रीजनिंग में भी वो अच्छा करते हैं और मैथ में भी वो अच्छा करते हैं। अब बात कर लेते हैं आपके जीके। जीके में दस भी कर लोगे तब भी हो जाएगा। देखो सत्तर अगर क्वेश्चन किए होते तो एक सौ चालीस नंबर बन जाते हैं। कट ऑफ एक सौ चालीस गई है, लेकिन ये नॉर्मलाइज कट ऑफ है। और नॉर्मलाइजेशन की बात करें तो दस दस पंद्रह पंद्रह नंबर आपके नॉर्मलाइजेशन में इस बार मिले हुए हैं आपको। तो अगर जो बच्चे ऐसे हैं जिनका कट ऑफ में नाम आ गया है, लिस्ट में नाम आ गया, वो ये सोच रहे हैं नहीं मेरा तो सिलेक्शन हो जाना है, तो इस भ्रम में मत रहना। आप वास्तविकता को अगर जानोगे तो अच्छा खेल पाओगे और अपने सपनों को पूरा कर पाओगे। अगर भ्रम में रहोगे तो मर जाओगे। मैं फिर कह रहा हूँ आपसे, बर्बाद हो जाओगे, अपना ऐसे सर पकड़ के रहोगे केवल और केवल और कुछ नहीं। तो भ्रम में नहीं रहना है, आपको वास्तविकता को जानना है। हाँ, आपका कट ऑफ में नाम आ गया, अच्छी बात है, आप दौड़ शुरू करो। दौड़ने जाओगे आपको एक अनुभव मिलेगा, आपके अंदर का जो डर है वो खत्म होगा। उसके बाद आप अपनी पढ़ाई पे रेगुलर बने रहोगे, रेगुलर बने रहोगे। नेक्स्ट आपकी वैकेंसी आ रही है, उसमें आप फॉर्म भरना, एग्जाम देना, अच्छे नंबर आएंगे और उसका फिजिकल मेडिकल दोगे और आप सेलेक्ट हो जाओगे। ठीक है, अगर आज आप मेरी बात मान गए तो जिंदगी भर धन्यवाद कहते हुए घूमोगे। और अगर SSC GD से अगर आप ऊपर उठना चाहते हैं तो आप यूपी पुलिस की तैयारी करो, आप आरपीएफ की तैयारी करो, आप रेलवे की जो नई भर्तियां आ रही हैं उनकी आप तैयारी करो, तो उनमें आप सिलेक्शन लो, कोई बड़ी चीज़ थोड़ी ना है। लेकिन अभी जो हमारा चीज़ें हैं, जो हम चीज़ें बता रहे हैं वो SSC GD के बारे में बता रहे हैं। जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उन बच्चों से भी मेरा कहना है अभी आप लोग अपनी चीज़ों पर काम करिए। देखो पिछली भर्तियों में बहुत सारे बच्चों के सिलेक्शन नहीं हुए थे, लेकिन वो रेगुलर बनाए रखे और इस भर्ती में भी उनका सिलेक्शन हुआ है। और इस भर्ती में उनकी बहुत अच्छे नंबर हो, इस भर्ती में उनका सिलेक्शन हुआ है। आप ऐसे गोल्डन टाइम में हो कि हर साल आपकी SSC GD की वैकेंसी आ रही है। हम लोगों के समय में तीन तीन साल में वैकेंसी आती थी। दो हज़ार अठारह में मैंने दी थी, उसके बाद आपकी दो हज़ार इक्कीस में वैकेंसी आई थी, तीन साल में। और हमारा दो हज़ार इक्कीस जनवरी फरवरी में शायद हमारा ज्वाइनिंग लेटर आया हुआ था।
तो ये मैं आप लोगों से कह रहा हूँ, आप गोल्डन टाइम में हो कि अगर आज आप फेल हो रहे हो तो कल दूसरा दिन आपको मौका मिल रहा है आपको आगे बढ़ने का, इससे बढ़िया और क्या चीज़ हो सकती है। और आप फिर अगर ये सोच रहे हो कि नहीं हम तो अभी रोएंगे, हम बैठेंगे, हम यूट्यूब पे वीडियोस देखेंगे, इन सब चीज़ों को त्यागो। त्यागो मतलब त्यागो, छः घंटा दे दो बहुत है, पाँच छः घंटा बहुत है SSC GD का एग्जाम क्लियर करने को। करना क्या है, टॉपिक समझने हैं, जो चीज़ नहीं आ रही उस पर काम करना है, सीखना आपको पड़ेगा। और बहुत ज़्यादा कट ऑफ यूपी की मैं मान सकता हूँ कि बहुत ज़्यादा गई है भाई, का बाकी कई स्टेट हैं जहाँ पे सत्तर भी गई है, अस्सी भी गई है, पैंसठ भी गई है, तो सब जगह की अलग अलग कट ऑफ गई है। जहाँ जैसा कंपटीशन है वहाँ वैसे ठीक है। मेरे वीडियो कोई अंडमान से देख रहा होगा, कोई केरला से, कोई तमिलनाडु से देख रहा होगा, तो आप समझो इस बात को, जो आपकी कमी है उन पर काम करो, कमी पे काम करोगे निकल जाओगे। अभी देखो हम लोगों के सामने बहुत, अब दो साल से मेरे पास कोई वैकेंसी नहीं थी, मैंने पिछले साल सीपीओ का दिया था लेकिन उसका मेंस नहीं दे पाए कुछ ऐसी चीज़ों की वजह से, और इस बार का सीपीओ मैंने सोते सोते दिया है, मेरे फिर भी नंबर ठीक ठाक हैं, मतलब पिछली बार से एक ही दो नंबर कम है, बाकी अच्छे नंबर हैं, ठीक है। तो इस बार क्योंकि इलेक्शन में और बहुत सारी चीज़ों से मैं गुजर रहा था तो उन सब चीज़ों की वजह से नहीं दे पाया। खैर अभी मेरे पास रेलवेज़ की तरफ मूव करने का अच्छा साधन है, क्योंकि मेरी मैथ रीजनिंग ठीक है, जीके भी ठीक ठाक है, थोड़ा सा और उस पर काम करेंगे तो रेलवे की तरफ बहुत अच्छे मेरे चांस हो जाते हैं कि उस तरफ सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि एसएससी की तरफ अगर जाते हैं तो उस तरफ इंग्लिश आती है, और इंग्लिश देखो जान रहे हो कि शुरुआत से ही मेरी थोड़ी वीक रही है, और ऐसा नहीं है कि उस पर काम करके उसको अच्छा नहीं किया जा सकता है, उसको अच्छा किया जा सकता है, लेकिन एक तरफ जब आपके पास एक ईजी ऑप्शन हो जहां आप बढ़िया कर भी सकते हो और जहां आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो ही जाएगा, तो दूसरी जगह सर खपाने की क्या ज़रूरत है। सबसे बड़ी बात तो ये है। पिछले साल दिया है सीपीओ इसीलिए था क्योंकि वहाँ कोई ऐसी हिंदी माध्यम की कोई वैकेंसी नहीं थी, लेकिन इस बार आरपीएफ है, आरपीएफ सब इंस्पेक्टर की बात कर रहा हूँ मैं, और आपकी आरआरबी एनटीपीसी आने वाली है, तो इस तरफ की वैकेंसीज हैं। और यूपी में भी बहुत सारी वैकेंसीज आएंगी अभी, अगर यूपीएसआई आ जाती है तो फिर बात ही अलग है। तो इस तरीके से मेरे पास भी है और चीज़ों के लिए काम कर रहा हूँ। मैंने भी अपने सब अस्त्र शस्त्र रख लिए हैं, अब बस उनको सीखने की ज़रूरत है, और जब एग्जाम होगा तो वहाँ पर हम लोग चलाने का काम करेंगे, ठीक है। तो काम करो, डेफिनेटली सिलेक्शन होगा। ये फालतू का रोना धोना बैठना कुच्चू पुच्चू ये बाबू सोना ये सब बंद करो, पढ़ाई करो, सिलेक्शन लो, पैसा जेब में आएगा, सब बढ़िया हो जाएगा। पैसा जेब में नहीं रहेगा, बुद्धि काम नहीं करेगी, दिमाग की समझ लो अब आप, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो काम आएगी, बढ़िया तरीके से अब आप तैयारी करोगे और सिलेक्शन जरूर लोगे, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद।